हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? गणतंत्र दिवस और रिपब्लिक डे की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज के दिन हमारा जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, जो हमारा संविधान है, आज से लागू हुआ था। बन तो बहुत पहले गया था, लेकिन लागू आज से गया था। खैर ये हिस्ट्री की बात है। फिर भी आज एक ऐसा दिन है जिसकी वजह से हम यहाँ पे हर चीज़ की फ्रीडम है, हम में बोलने का फ्रीडम है। तो एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन, ऐसा संविधान, ऐसी चीज़ें रखी गई जिसकी वजह से आज हम बहुत खुले तरीके से घूम पा रहे हैं। हमारे राइट्स क्या हैं, सारी चीज़ें पता है। तो आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। होपफुली आप अच्छे से एंजॉय कर रहे होगे। आज छुट्टी का दिन है और आप अच्छे से घर पे सेफ बैठे भी होगे और कोई कहीं ना कहीं पार्टी भी कर रहा होगा। तो सर हम बात करें तो कल एक वीडियो मैंने डाला था और कल के जो वीडियो डाला था मैंने उसके अंदर बच्चों के काफ़ी सारे रिव्यू, व्यूज़ और बहुत सारी चीज़ें आई। तो कल जो मैंने वीडियो डाला था एक बार मैं उसको आपको दिखाना चाहूँगा। आपको अगर मैं एक बार वीडियो दिखा दूँ वो, तो कल वाली जो वीडियो थी वो लगभग अगर देखा जाए, अ, ये रहा कल की वीडियो। मैंने एक वीडियो डाला था, आप थंबनेल देख सकते हैं कि सर क्लासेस कोर्सेज बच्चों का रिव्यू, एग्जाम कैसा गया। तो बहुत सारे बच्चों का ढेरों कमेंट आया इसके अंदर देखा जाए तो, और 2000 लगभग बच्चों ने देख भी लिया। और कमेंट की बात करें, थैंक यू सो मच जैसा देख रहे होंगे आप, जैसा आ, मतलब बहुत सारे बच्चों के अच्छे पॉजिटिव रिस्पांस आए और बच्चों ने देखा भी। और इस वीडियो के अंदर मैंने अनाउंसमेंट जो किया था, क्या किया था, मैं एक बार आपको समझा देता हूँ जो बच्चे नहीं देख पाए थे। कल मैंने थोड़ा जल्दी में बताया था, तो आज मैं एक बार थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ और एक्सप्लेन करने के बाद फिर आपको सारी चीज़ें डिटेल जानकारी मिल जाएगी। सर क्या एक्सप्लेन करोगे? मेरा एक्सप्लेन करना था कि हमारे साथ प्रॉब्लम पता है क्या है। हमारे साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि हम कुछ चीज़ों को भूल जाते हैं, हम बातों को बड़ी जल्दी भूल जाते हैं, भूल जाते हैं या हम भूलना चाहते हैं, कुछ ऐसा हमारे साथ सिचुएशन है। हम सभी का, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं अपनी भी बात कर रहा हूँ। एक नेचर, एक हमारा जो सोचने का, एक ह्यूमन बीइंग का जो नेचर रहता है कि जब हमारे पास मुसीबत आता है तो हम उस मुसीबत के टाइम पे तो बहुत सारी चीज़ों को सोचते हैं, बहुत सारे खुद से प्रॉमिस करते हैं, लेकिन जब वो मुसीबत टल जाता है तो कुछ दिनों बाद वो मुसीबत आपको याद भी नहीं रहता। ठीक जैसा कि आपने एग्जाम में दिया, एग्जाम के टाइम पे आपको बहुत सारी प्रोमिसेस की कि हम अच्छे से पढ़ेंगे, इस तरीके से पढ़ेंगे, अच्छे से लेके मार्क्स आएँगे, लेकिन जैसे एग्जाम बीत जाता है तो फिर आप भूल जाते हो। इनफैक्ट अभी तक तो आपको याद होगा, इसलिए मैं इन शॉर्ट बहुत जल्दी बैचेस लेके आया। और कल मैंने, सिंपल सी बात है कि bcom प्रोग्राम और ऑनर्स दोनों के बैचेस लॉन्च किए कल मैंने, ठीक है। bcom प्रोग्राम और ऑनर्स के बैचेस को सभी सब्जेक्ट का मैं एक बार क्लियर कर दूं, कुछ बच्चे नए भी हो सकते हैं जिन्होंने अभी तक नहीं सुना हो या फिर नहीं देखा हो। मैं अगर बात करूं सर, सर bcom, bcom तो लिख ही दिया। मैं अगर बात करूं तो यहाँ पे सबसे पहले मैं सेमेस्टर वन, टू की बात करूंगा सर। एक फिर बैच हमने लॉन्च किया सेमेस्टर फोर का, क्योंकि दो चार छः चलता है, और एक सेमेस्टर हमने सिक्स का, सिक्स हमारा ओल्ड था। ये bcom प्रोग्राम ऑनर्स दोनों था, ठीक है ना। सेमेस्टर टू के अंदर अगर मैं ऑनर्स की बात करूं तो ऑनर्स के अंदर कॉर्पोरेट अकाउंट मैं सीए लिख रहा हूं और एक कंपनी लॉ सीएल लिख रहा हूं। और प्रोग्राम की बात करूं तो कॉर्पोरेट अकाउंट और कंपनी लॉ। और मैंने आप सभी बच्चों को बताया भी था जो सेमेस्टर वन वाले बच्चे हैं कि भाई इन कॉर्पोरेट अकाउंट से थोड़ा सा आप संभल के चलिएगा स्टार्टिंग से, नहीं तो बहुत आपको पछताना पड़ेगा आगे में। मैं क्लियरली बोलूँ, एक ऐसा वर्ड यूज कर रहा हूं, मैं ऐसा एक मान के चलो टफ वर्ड यूज कर रहा हूं कि आपको पछताना पड़ेगा, मतलब एक रूड वर्ड मान के चलो, लेकिन सच्चाई ये है कि बहुत ज्यादा इसमें सत्ताईस, बाईस, तेईस, चौबीस चैप्टर है जो कि बहुत दिक्कत देता है, और हर चैप्टर बहुत कम कम मार्क्स के एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो शुरू से लेके चले। दूसरा सर, सेम फोर के अंदर हमने कॉस्ट अकाउंट बैच लॉन्च किया हुआ है, चाहे ऑनर्स का हो चाहे प्रोग्राम का। इसके साथ बिजनेस स्टैट्स जो कि हमारा ऑनर्स में है सिर्फ। इसके बाद सर इसके अंदर दो बैचेस मेनली हमने इसके अंदर लॉन्च किया। इंटरनेशनल बिजनेस बहुत जल्दी आ जाएगा आपका, ठीक है ना। सर सेमेस्टर सिक्स के अंदर जीएसटी लॉन्च किया हुआ है जो कि ऑनर्स का है, ठीक है। FOI fundamental of investment launch किया है जो कि आपका प्रोग्राम में भी है और ऑनर्स में भी है। और सर इंटरनेशनल बिजनेस भी इसके अंदर प्रोग्राम में भी है और ऑनर्स में भी है जो कि हमने लॉन्च किया है। और भी सब्जेक्ट मैं गिनवा दूं इधर, मैनेजमेंट अकाउंट लॉन्च किया हुआ है जो कि प्रोग्राम में है, मैक्रो लॉन्च किया हुआ है जो कि प्रोग्राम में है। तो मैं उन सभी सब्जेक्ट्स के आपके नाम बता रहा हूं जो कि हमने अभी अभी फ्रेश बैचेस लेके आए हैं, ठीक है ना, फ्रेश बैचेस लेके आए हैं। तो ये सारे सब्जेक्ट एक आध रह गया हो, और ये सभी बैचेस हमने डिसाइड किया है, स्पेशली अकाउंट्स के जितने भी टॉपिक हैं उसे foundation बैच का नाम मैंने दिया है। बच्चों का पूछना है सर ये what is the foundation batch. Foundation batch का मतलब ये है कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं, बहुत सारे ऐसे बच्चों की डिमांड आ रही थी कि सर आपने जो पहले पहले मतलब हमने पहले आ, आप जो कराते हो समझ में आता है, बाद में भूल जाते हैं। तो मैंने बच्चों से पूछा भाई ऐसा क्यों हो रहा है आपके साथ? बोला सर इलेवन ट्वेल्थ में नहीं ध्यान दिया। कुछ बच्चे बोलते हैं मैं तो आर्ट्स का था, मैंने सोचा कॉमर्स में करियर बना लूँ। कुछ बच्चे बोलते हैं साइंस का था, हमें कॉलेज मिला नहीं तो अब कॉमर्स ही मैंने सोचा बेस्ट है कर लूँ।
तो foundation का मतलब आपका जो बेसिक्स होता है इलेवन ट्वेल्थ का, वो बेसिक्स क्लासेस आपके अलग से रिकॉर्ड करके आपको फोल्डर मिलेगा, अलग से रिकॉर्ड करके फोल्डर मिल जाएगा, ठीक है, जो कि आपको आपको अलग से दिया जाएगा, वो डिफरेंट बिल्कुल, इसलिए foundation बैच का नाम रखा है। दूसरा foundation बैच इसलिए है, फर्स्ट क्लास है, बिल्कुल स्टार्टिंग से और बिल्कुल बेस से कराया जाता है स्टार्टिंग में। अब मैं देखो सिंपल सा एक उदाहरण से समझा देता हूं आपको। अगर आप कोर्स के बीच में एंटर करते हो, अगर मैं मान लो कोई आप मूवी देखने जाते हो और कोर्स के बीच में आप एंट्री मूवी देखने गए और मूवी के इंटरवल या फिर आधे घंटे भी अगर मूवी निकल जाए ना, तो आपके माइंड में एक टिक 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 चलती रहती है कि यार पीछे क्या था, रह गया रह गया यार, लेट हो गया, जल्दी आना चाहिए था, सही से देखते हैं, ये माइंड में चलता है। सेम हमारा सब्जेक्ट भी ऐसा ही है, अगर आप बीच में आओगे तो आपके माइंड में कहीं ना कहीं रहेगा पहले क्या करा दिया, नहीं करा दिया। हाँ, पुरानी वीडियोस आपको मिल जाएंगे, लेकिन एक तसल्ली रहेगा कि वीडियोस है बट हम उसको कवरअप नहीं कर पाते। अभी से आप एक घंटा दे के चलिए, बिल्कुल ठीक रहेगा, ठीक है। तो ये foundation बैच के लिए अलग से एक ये प्रोविजन है, बिल्कुल स्टार्टिंग से होगा। आपके लास्ट वीडियो को देखने के बाद लगभग लगभग मैक्सिमम बैच हो चुके हैं फुल। तो मैंने सोचा कि अनाउंसमेंट डाल दूं कि जो बच्चे रुक गए हो या नहीं देखा हो तो आज लास्ट डे है, आप ज्वाइन कर सकते हो इसको, ठीक है ना। foundation बैच को कैसे ज्वाइन करना है सर, बहुत बेसिक सा सिंपल सा लॉजिक है कि आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर गिवन है, उस पर कॉन्टैक्ट करिए, आपको रिप्लाई मिल जाएगा और कूपन कोड वगैरह मिल जाएगा। सर बैच वगैरह कितने का है, तो मैं बड़ी सिंपल सी बात बोलूँ, बैच जो है आपका वैसे तो सिक्स फोर्टी नाइन का रहता है। कुछ बच्चों का भी कहना है सर ये बहुत कॉस्टली है, तो मैं कहूँ कि ये लाइव क्लासेस के चार्जेस हैं जिसके अंदर हमें बहुत सारी चीज़ें खर्च होता है। उसके हिसाब से मैं आपको टीचर्स की बात करूं तो जो जीएसटी पढ़ा रहे हैं, तो मैंने एक बहुत ही experience teacher CA Kushal sir को रखा है, जो कि आपको बहुत ही अच्छा पढ़ाएंगे। अगर मैं बात करूं ऑडिट, ऑडिट भी हम इस बार लेके आए हैं, ऑडिट आपको सीए अजय सर पढ़ाएंगे। और अगर मैं आईबी की बात करूं तो ऑलरेडी इन्होंने आ, मतलब कि मास्टर्स किया हुआ है, एमबीए करा हुआ है, बहुत नीतीश सर पढ़ाएंगे। तो जो मैं नए टीचर लेके आ रहा हूं वो ऑलरेडी बहुत क्वालिफाई है। मेरा पर्पस ऐसा है, टाइम पास करना नहीं है, बच्चों से सिर्फ बता देना नहीं। हाँ, हम जो पढ़ाएंगे, मैं प्योरली बोल दूं कि बहुत सारे सीए के बच्चे भी बोलते हैं सर प्लीज पढ़ा दीजिए, तो हमारा फोकस रहता है ओनली ऑन bcom पे। सीए के बच्चे हेल्प ले सकते हैं हमारे क्लासेस से, पर हमारे क्लासेस को कोर नहीं मान सकते, मैं पहले क्लियर कर दूं। वो मैं सिर्फ हमारा फोकस होता है bcom और bcom में किस तरीके से पैटर्न से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और कितना हमें पढ़ाना चाहिए पूरा bcom का। इसलिए जिन बच्चों ने अभी भी पेपर भी दिए हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट के, वो सारे बच्चे हैप्पी थे। और दूसरी चीज, बच्चे सोचते हैं सर यूट्यूब पे कब तक आएगा। यूट्यूब पे क्लासेस आएंगी, मैं ऐसा नहीं कह रहा नहीं आएगी, आपकी मर्जी है, आप वेट कर सकते हैं। यूट्यूब पे क्लासेस आएंगे लेकिन थोड़ा डिले रहेगा। थोड़ा डिले का मतलब पहले हम इसके अंदर निपटाएंगे, सारी वीडियो एडिटिंग करेंगे, क्योंकि अभी एडिटिंग भी कई बार अब मुझे ही करना पड़ रहा है, तो एडिटिंग करने के बाद फिर हम इसके ऊपर यूट्यूब के ऊपर हम क्लासेस डालेंगे। तो थोड़ा स्लो हो जाता है। जैसे कैपिटल बस्टिंग में फाइनेंशियल मैनेजमेंट में दो चैप्टर रह गए, एक रह गया हमारा पुरानी बच्चे वीडियो देख रहे थे जैसे कि कैपिटल बजटिंग रह गया और एक डिविडेंड पॉलिसी का रह गया, तो दो यूनिट अकेला चालीस नंबर के आसपास का था जो रह गया बच्चों से, बट बच्चों ने पुरानी वीडियो को देख के फिर भी मैनेज कर लिया। लेकिन इस बार काफी सारे ऐसे सिलेबस है जो कि चेंज हो गया, कॉस्ट अकाउंटिंग में चेंजेस आ गया है, कॉर्पोरेट अकाउंट में चेंजेस आ गया है, और इसके बाद एफवाई में तो खैर चेंज नहीं आया, पहली बार पढ़ा रहा हूँ, मतलब कि पहली बार आपको क्लासेस मिलेगी तो धीरे धीरे आएंगी। जीएसटी में तो हर साल चेंज आता है, आप जानते हैं, ऑडिट एंड कॉर्पोरेट गवर्नेंस में भी चेंजेस आता है, तो काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स में ऐसे हैं जो कि चेंजेस आता है, मैक्रो में भी चेंज आता है, डेटा चेंज हो जाता है। तो आप पुरानी वीडियोस को बिल्कुल वेस्ट ना माने। तो अब आप कहेंगे सर पुरानी वीडियोस आप क्यों हटा नहीं देते? इसलिए नहीं हटाते, मैंने अभी कल स्टैट्स की वीडियो आपके पेपर हो गए, मैंने हटाए कुछ हटवाए तो बच्चों के मैसेज आने लग गए सर हमारा पेपर सीए का था, फाउंडेशन का देख रहे थे, इससे थोड़ा हेल्प ले लेके कर रहे थे दूसरे यूनिवर्सिटी का, तो हम पुरानी वीडियो को हटाते नहीं, लेकिन हम नई वीडियो भी कंटिन्यू रखते हैं। वहां पे थोड़ा सा मेस्डअप हो जाता है और बच्चे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए सिर्फ हमने बोला कि अभी से बैच बिल्कुल स्टार्ट है सिक्स फोर्टी नाइन का, लेकिन अभी जैसे आप दो कोर्सेज लेते हो तो आपको नाइन फिफ्टी का पड़ता है। कितने कोर्सेज सर? दो कोर्सेज आपको नाइन फिफ्टी का पड़ता है, यानी फोर सेवेंटी फाइव रुपीज का एक कोर्सेज, लेकिन दो कोर्सेज का कॉम्बो कॉम्बो रखा हुआ है। ये ऑफर सिर्फ आज आज के लिए वैलिड है, रिपब्लिक डे के ऑफर पे मैंने निकाला हुआ है, रिपब्लिक डे के मौके पे ये चीजें मैंने किया हुआ है। सिंपल सी बात है, आप नंबर पे जाइए, कूपन कोड मांगिए, नहीं तो मैं कूपन कोड भी दे देता हूं आपको, आर ई पी और दो हज़ार चौबीस लगाइएगा, आपका कोर्स जो है वो डिस्काउंटिंग प्राइस पे हो जाएगा। सर स्टार्टिंग से पढ़ने का जो मजा है ना, कल से जीएसटी का बैच भी स्टार्ट हो रहा है, तो जो बच्चे वेट करेंगे फिर वो, वो काफी टाइम लगेगा, तो जो स्टार्टिंग से पढ़ने में मजा आएगा ना वो बीच में कभी भी नहीं आ सकता, ठीक है ना। कल से जीएसटी का बैच स्टार्ट है और मंडे आपका पहला batch fundamental of investment, FOI और भी काफी सारे सब्जेक्ट्स के टाइम टेबल सारी चीजें डिसाइड हो चुकी है। अगर मैं टाइम टेबल आपको दिखाऊं तो मैंने होल दो पहले भी दिखाया था, तो ये देखिए ये सारा टाइम टेबल है। Cost accounting TTS seven to eight होगा, bcom ऑनर्स प्रोग्राम दोनों का, business stats TTS six to seven होगा, ये मैथमेटिक्स रिकॉर्डेड होगा, कॉर्पोरेट अकाउंट होगा, जीएसटी सैटरडे संडे दो दो घंटे की क्लास होगी, एफओआई एमडब्ल्यूएफ यानी इस बार अपकमिंग ट्वेंटी नाइन को स्टार्ट हो जाएगा। यानी सारी चीजें प्रोविजन किया हुआ है। और आप देखेंगे जो बच्चे स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं ना, तो वो बच्चे रियलाइज करेंगे कि हम कोशिश करते हैं कि पहले से बेटर सर्विस दें। जितने भी डाउट्स होते हैं एफएम के, इतने बच्चे थे, डाउट सॉल्व हुए हैं। तो और भी ज्यादा बेस्ट से बेस्ट हम सुपीरियर बनने की कोशिश कर रहे हैं। ए- एक बेंचमार्क ला लेके आने की सोच रहे हैं कि bcom के लिए बच्चे को कहीं और ज- मतलब कि परेशान ना होना पड़े, इसलिए मैं सब्जेक्ट्स ऐड ऑन करवाता जा रहा हूँ। तो होपफुली आप मेरी बातों को समझेंगे।
बैच में बहुत कम जगह बची है, ज़्यादा जगह नहीं है, जो कि फुल हो जाने के बाद फिर आपको foundation बैच नहीं मिलेगा, दूसरा बैच मिलेगा, क्योंकि हम लिमिटेड स्टूडेंट रखेंगे और जो दूसरे बैच में आओगे तो फिर उसमें इलेवन ट्वेल्थ का बेसिक्स वो आप एक थोड़ा सा डिले हो जाएगा और वहाँ पे कहीं ना कहीं थोड़ा फास्ट मोड पे चले जाओगे तो आपको दिक्कत हो सकती है, इसलिए स्टार्टिंग से चलिए। प्राइस इस बार जो है हमने जो लास्ट अभी 475 का है, आपका प्राइस जो सोचोगे कि सर सौ रुपये दो सौ रुपये कुछ बच्चे कहते हैं, तो वहाँ तक ड्रॉप डाउन नहीं जाएगा इस बार। रीजंस है कि इस बार हमने देखो दो तो सीए हमने आ, रखे हैं जो कि आपको पढ़ाएँगे, एक ऑलरेडी जिन्होंने एमएड कर रखा है और साथ के साथ आपका एनईटी क्वालिफाइड है उनको रखा है, तो उनको जो पेमेंट है ना थोड़ी ज़्यादा देनी पड़ेगी, तभी वो हमसे जुड़ पाएँगे। अगर एक चार्टेड अकाउंटेंट को मैं बोलता हूँ कि आओ मेरे पास पढ़ाओ और आपको अ, महीने के पाँच छः हज़ार दस हज़ार रुपये दे देंगे, कभी भी नहीं आएगा। उनको एक अच्छा खासा एक अमाउंट देना पड़ेगा, उसके हिसाब से फिर मुझे थोड़ा सा मैं इस बार प्राइस को डाउन नहीं कर पाऊँगा, आप इस बात को समझिएगा। तो होपफुली आप समझ पा रहे होंगे सारी बातों को। तो इसी तरीके से आप ध्यान रखिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आप सभी का बहुत पॉजिटिव रिस्पांस रहा, थोड़ा टाइम बचा है, आज रात के 12 बजे तक ये ऑफर वैलिड रहेगा, 12 बजे के बाद ये आपका वैलिड नहीं रहेगा और कल से आपको दूसरा बैच मिलेगा जिसके अंदर foundation वाली चीजें नहीं रहेगी, क्योंकि ज्यादा बच्चे रखने का हमारा कोई पर्पस नहीं है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आपको का एग्जाम कैसा गया नहीं गया कमेंट में लिखिएगा जरूर, और चैनल पे आपको बेनिफिट अगर होता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। बहुत जल्दी हम 50,000 की फैमिली होंगे, सेलिब्रेट करेंगे उस दिन कुछ ना कुछ। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।